नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VkTull channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे बिजनेस के बारे में। जी हाँ मेरे दोस्त, आप अंडा का बिजनेस करते हैं, उस बिजनेस के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों हम नए आइडिया के साथ आपको जोड़ने वाले हैं और आपको कुछ बताने वाले हैं। दोस्तों आप देखते होंगे कि मार्केट में अभी अंडा का बिजनेस अगर आप फुटकर में बेचते हैं, Amlet बनाकर बेचते हैं या उबाल करके उसको बेचते हैं, तो दोस्तों आप देखे होंगे कि अभी के टाइम में सबसे ज़्यादा दुकान होते हुए जा रहा है और बहुत ज़्यादा दुकानें हैं। दोस्तों ये लोगों की समस्या आ रही है कि उस दुकान में ज़्यादा से ज़्यादा उनको दुकान में भीड़ नहीं लग पा रहा है, ज़्यादा भीड़ कैसे लगाया जाए। दोस्तों आज का वीडियो मैं इसी टॉपिक पे बनाने वाला हूँ और बनाने बना ही रहा हूँ कि आज अपने दुकान पे कैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ लगा सकते हैं। जो दो तीन टिप्स मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा, उस पर ध्यान दीजिएगा। दोस्त इस वीडियो में मैं ये भी बताने वाला हूं कि आप तीन सौ पचास रुपये से भी बिल्कुल कम पूंजी से भी कैसे शुरू कर सकते हैं अंडा का बिजनेस, और आराम से आप दो सौ, ढाई सौ या कम से कम सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये इतना आप कमा सकते हैं कम पूंजी में स्टार्ट करके। और ज़्यादा पूंजी में स्टार्ट करते हैं तो आपके लिए जितना पूंजी लगाए गए उस हिसाब से आपका कमाई भी होगा। लेकिन दोस्त सबसे पहले हम बात करेंगे जो मैंने आपको पहले बताया कि आपके दुकान पे भीड़ लगाने का सबसे आसान तरीका क्या है और किस तरह से आप अपने दुकान पे ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहक इकट्ठा कर सकते हैं, चाहे दुकान वहाँ हज़ारों क्यों ना हो। तो दोस्त चलिए आज हम इसी टॉपिक पे बात करते हैं। दोस्तों अभी के टाइम में देखा जाए तो कस्टमर को चाहिए क्या, सबसे बड़ी बात यह है, आप गांव में रहते हैं, शहर में रहते हैं, या हम या कोई आप कोई भी आदमी अगर दुकान पे जाता है तो सबसे पहला चीज़ फोकस ये करता है, वो प्रोडक्ट नहीं देखता, सबसे पहला चीज़ फोकस करता है कि सस्ते सस्ते में पूरी दुनिया मरती है। मतलब कम रेट में, वो भी अंडा है वो भी अंडा है, कम रेट में कैसे हमको मिल जाए। तो दोस्त इसका सिंपल सा तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं। उस तरीका का अगर अगर आप उपयोग करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो आपको निश्चित तौर पे आपके दुकान पे भीड़ लगेगी और आपका जो बिजनेस है वो अच्छा खासा चल पड़ेगा। अगर नहीं चल रहा है तो आज से अगर ये काम करना चालू कर देते हैं तो ये स्टार्ट हो जाएगा और आप कम पूंजी में कर सकते हैं। दोस्त अब सबसे पहले बात करते हैं कि करना क्या है आपको। अगर आप अंडा बेचना चाहते हैं या बेच रहे हैं, अगर आपके दुकान पे ज़्यादा दुकान है, बाज़ार में ज़्यादा दुकान है और आपके दुकान पे कस्टमर कम आ रहे हैं, तो सबसे आसान तरीका यही है कि आप रेट कम करके दें। लेकिन दोस्त सबसे बात यह है कि आप रेट कम करके कैसे अपना सामान दे सकते हैं। सबसे खास बात यह है, सभी दुकानों पे रेट फिक्स होता है। सर्दी के मौसम में तो अंडा का रेट भी तेज़ हो जाता है, महंगा हो जाता है। तो दोस्त अगर आप Amlet बनाते हैं या कोई भी उबाल करके बेचते हैं, फट्टी बेचते हैं, कुछ भी बेचते हैं, तो आप किस तरह से आप उसको बेचें ताकि आपके दुकान पे ज़्यादा कस्टमर आए। तो दोस्तों ये आसान सा तरीका का तरीका मैं ले करके आया हूं, तो दोस्त आप ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों सबसे पहली बात, आपका उसमें खर्च कितना लग रहा है। कोई भी आप सामान बेचते हैं तो आपको ज़्यादा खर्च किस में लग रहा है। ज़्यादा खर्च आपका लगता है जो आप Amlet बनाते हैं या उसको उबालते हैं तो आपका खर्च लगता है किस में, तो आग जलाने में। जी हाँ मेरे दोस्त, जो जिस आग से पकाते हैं या बनाते हैं उसमें आपका खर्च ज़्यादा लग रहा है, क्योंकि गैस कम से कम अगर पूरे भारत में देखा जाए तो अगर आप मान लीजिए कि दुकान किए हुए हैं तो शायद कम ही लोग होते हैं जो गैस का सिलेंडर लेते हैं, नहीं तो ज़्यादातर लोग ब्लैक में ही गैस खरीद करके काम चलाते हैं। दोस्त सबसे पहले आपको यही खर्चा कम करना पड़ेगा, क्योंकि आपका जो गैस पे Amlet बनाते हैं वो महंगा पड़ता है। तो दोस्त आपको सस्ते के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, लकड़ी का उपयोग करना पड़ेगा, सूखी हुई लकड़ी का उपयोग करना पड़ेगा। लगभग आपको पाँच रुपये किलो में लगभग लगभग मिल जाएगा। तो दोस्त मान लीजिए कि आपने अगर जितने का आप गैस भराते हैं एक किलो, उसमें अगर आपने लकड़ी खरीद लिया तो लगभग लगभग उससे दो गुना काम किया जा सकता है, दो गुना मतलब इनकम निकाला जा सकता है। जितना एक किलो गैस काम करता है, अगर उतने रुपए का अगर लकड़ी खरीदते हैं तो उससे दो गुना ज़्यादा दिनों तक वो चलता है या ज़्यादा समय तक चलता है। दोस्त अगर आप ये तरीका आप अपनाते हैं या आजमाते हैं तो आप एक अगर नहीं अपनाते या आजमाते हैं तो एक बार ज़रूर इसको आजमा कर ट्राई कीजिए। आप अपना जब खर्च कम कर लेंगे, जब उसमें लागत आपका कम हो जाएगा तो निश्चित तौर पे लोगों को कम रेट में अगर Amlet बनाकर दे सकते हैं या अंडा उबाल कर दे सकते हैं, ये आप काम कर सकते हैं और आपके दुकान पे कस्टमर का भीड़ लग जाएगा, इसका मैं आपको गारंटी देता हूँ। अगर ये तरीके, सबसे बात खास बात यही है कि आप अपना जो खर्च है उसमें कम कर लेते हैं तो निश्चित तौर पे ग्राहक को आप कम रेट में उसको दे सकते हैं और ग्राहक को जब कम रेट में सामान मिलेगा तो आपके दुकान पे एक लाइन लगा देगा, आपका मटेरियल कम पड़ जाएगा बेचते बेचते। तो दोस्त ये था तरीका जो मैंने आपको बताया कि आपके दुकान पे भीड़ कैसे लगा सकते हैं अगर अंडा का बिजनेस करना चाहते हैं, किए हुए हैं या करने वाले हैं। लेकिन दोस्त अब हम बताते हैं कि तीन सौ पचास रुपये से भी उसको कैसे शुरू कर सकते हैं। तो ये आप सिंपल सा तरीका है कि अगर ज़्यादा पूंजी आप नहीं लगा सकते, नहीं है आपके पास ज़्यादा पूंजी, आप अगर नया नए तरीके से करना चाहते हैं, नया कुछ करना चाहते हैं तो दोस्तों तीन सौ पचास से भी उसको शुरू कर सकते हैं। एक ट्रे अंडा से भी आप Amlet बनाकर बेच सकते हैं और आराम से सौ डेढ़ सौ रुपये कमा सकते हैं। तो दोस्त आज के वीडियो में बस इतना ही। हम फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे, नए एक्सपेरिमेंट करके आपको बताएंगे। तब तक के लिए हमको दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।